Hello, good morning students. Today in this video we will discuss second type of mode of nutrition, that is heterotrophic mode of nutrition. In previous video I have discussed some about it. Uh, hetero means other and trophs means nutrition. तो हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन वो होता है जिसमें कोई ऑर्गेनिज्म रेडीमेड बना हुआ फूड ऑब्टेन करता है। देखिए डेफिनेशन देखते हैं। The mode of nutrition in which an organism can't make its own food. Organism अपना खाना नहीं बनाता। From the simple substance, simple substances से हमने पीछे पढ़ा था कि ऑटोट्रॉप्स में वो simple substances like carbon dioxide, water and mineral से फूड बना रहे थे, लेकिन इसमें नहीं बनाते। But obtains readymade food from made by green plant directly और indirectly is called autotrophic nutrition. जो प्लांट फूड बनाते हैं उनसे ये ऑब्टेन करते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से। और जो ऑर्गेनिज्म हेट्रोट्रॉपिक होते हैं उन ऑर्गेनिज्म को हम क्या बोलते हैं? हेट्रोट्रॉप्स। क्या बोलते हैं बेटा? Heterotrophs. Is that clear? Now come to next topic, photosynthesis. Your next topic is photosynthesis. Photosynthesis कहाँ होती है? ग्रीन प्लांट में होती है। तो green plants are autotrophs and make their own food by the process of photosynthesis. Green plant अपना खाना खुद बनाते हैं, इन्हें ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं, मैं पहले बता चुकी हूँ। जिस प्रोसेस से ये खाना बनाते हैं उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेसिस। देखिए देखिए बेटा फोटोसिंथेसिस, तो the term photosynthesis was given by Charles Red Burner. ये याद रखना कि इसको किसने, इस टर्म को किसने डिस्कवर किया था। ओके बेटा, अब हम देखते हैं जैसे कि फ़ोटो टर्म जो होती है आपकी, ये जो फ़ोटो, इसका मीन्स क्या होता है आपका? इसका मीन्स होता है लाइट और एंड सिंथेसिस मीन्स होता है टू बिल्ड। ठीक, तो फोटोसिंथेसिस क्या होता है? फोटोसिंथेसिस का अगर हम मीनिंग देखें तो इसका मीनिंग होता है बिल्डिंग अप बाय लाइट, यानी लाइट के द्वारा कुछ बनना। ठीक है, तो the leaves of a plant are green because they contain tiny green coloured bodies are called chloroplast which contain a green pigment called chlorophyll. ठीक, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये जो आपकी फोटोसिंथेसिस है इसके लिए आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और आपका सनलाइट और एक पिगमेंट हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर क्लोरोफिल। हम ये पिगमेंट यूज़ कर रहे हैं क्लोरोफिल। तो हम इस हमें पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, वाटर क्या है, सनलाइट क्या है, बट ये क्लोरोफिल का एक अलग से दे रखा है कि क्लोरोफिल। तो इसके अंदर लीव्स आपकी, अगर हम लीव्स को देखें ये, तो लीव्स के अंदर एक स्पेशल स्ट्रक्चर सेल्स होती हैं और सेल्स में एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है जिसका नाम क्या है? क्लोरोप्लास्ट। इसका नाम क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट। ये क्लोरोप्लास्ट कलर प्रोवाइड करता है, ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है। इस क्लोरोप्लास्ट में एक पिगमेंट होता है, उस पिगमेंट का नाम ही क्या है? क्लोरोफिल। समझ में आ गया? तो क्लोरोप्लास्ट एक पिगमेंट होता है जो कि ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है। इस क्लोरोप्लास्ट में एक पिगमेंट होता है, इस पिगमेंट का नाम क्या है बेटा? क्लोरोफिल। क्लोरोफिल का वर्क क्या है? ये क्लोरोफिल क्यों है? तो ये क्लोरोफिल का मेन वर्क क्या है? Chlorophyll uses the solar energy to prepare food from carbon dioxide and water. जो आपकी क्लोरोफिल होता है वो सोलर यूज़ करने का मतलब ये ट्रैप करता है, उसको पकड़ के रखता है। तो सोलर एनर्जी जो आती है तो उसको ट्रैप करने का वर्क कौन करता है? क्लोरोफिल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि क्लोरोफिल का वर्क क्या कर रहता है। क्लोरोफिल का वर्क ये रहता है जो सनलाइट आती है इसको ट्रैप करने का वर्क कौन करता है? क्लोरोफिल। ओके, अब बेटा हम ज़रा इसकी एक रिएक्शन देख लेते हैं। देखिए बेटा, फोटोसिंथेसिस में हमने कार्बन डाइऑक्साइड ली जो कि एयर से हम लेते हैं, वाटर लिया सॉइल से जो लेता है, उसके बाद सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस पे ये क्या बना? Glucose C six H twelve O six, जो कि फूड है और कहाँ बन रहा है? लीव्स में बन रहे हैं। ये ग्लूकोज कहाँ बन रहा है? लीव्स में। और कौन सी गैस रिलीज करता है? ऑक्सीजन गैस रिलीज करता है। तो याद रखना फोटोसिंथेसिस में हमें नीड किसकी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड की। और कौन सी गैस हम निकालते हैं? ऑक्सीजन। Is that clear? तो फोटोसिंथेसिस क्या है हम डेफिनेशन देखेंगे। The food prepared by the green leaves of a plant is in the form of a simple carbohydrates called glucose. यानी फूड जो कि लीव्स द्वारा प्रिपेयर किया जा रहा है और क्या बन रहा है? सिंपल कार्बोहाइड्रेट। और सिंपल कार्बोहाइड्रेट का नाम क्या है? ग्लूकोज। इस प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। और फोटोसिंथेसिस के लिए जो जो नीड है कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, और किसकी प्रेजेंस में हो रहा है? क्लोरोफिल और सनलाइट। क्लोरोफिल क्या होता है? इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट एक बॉडी होती है जो कि ग्रीन पिगमेंट प्रोवाइड करती है, इसके अंदर क्लोरोफिल होता है। Is that clear? Now come to next topic. अब ये देखिए next requirements of photosynthesis. Photosynthesis की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं? तो the the materials required by plant for photosynthesis. Photosynthesis के लिए कौन कौन से मटेरियल की ज़रूरत है? तो हमने बताया carbon dioxide, water, minerals and chlorophyll and sunlight. One by one हम यहाँ देखेंगे। सबसे पहले वाटर। तो water and minerals, water and minerals are absorbed by the soil roots of the plant from soil through the process of the osmosis. ये चीज़ याद रखना है कि जो वाटर और मिनरल्स होते हैं जो कि प्लांट रूट से ऑब्टेन करता है वो कौन सी प्रोसेस के थ्रू करता है? ऑस्मोसिस प्रोसेस के थ्रू करता है। Water and minerals are transported to the leaves and other plants of the plant, other part of the plants by the xylem vessels. ये याद रखना। जैसे कि अब हम इसको समझाते हैं कैसे, एक मिनट देखिए बेटा। देखिए बेटा, ये आपकी समझ लीजिए, सपोज सॉइल है। इसके नीचे हमें पता है ये क्या होती हैं, हमारी रूट्स होती हैं। तो रूट्स का वर्क क्या रहता है, फंक्शन क्या रहता है, ये वाटर को और आपका किसको, वाटर को और आपका मिनरल्स को ऑब्जर्व करता है ये रूट्स। तो ये जो रूट है ये वाटर मिनरल्स को ऑब्जर्व करता है, तो कौन सी प्रोसेस के थ्रू करता है, ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस के थ्रू करता है। क्या होता है उसके बाद ये ऑब्जर्व होने के बाद ऊपर जाएगा, ये हमारा सॉइल है, सॉइल के ऊपर वाला पार्ट हमारा क्या कहलाता है, शूट। यानी इसमें शूट के अंदर आपका क्या आता है, लीव्स, स्टेम, ब्रांचेस, ये सब आते हैं, इसमें जाता है। तो जाता किसके थ्रू है, तो इसमें एक टिश्यू होता है, इस वेसल्स होती है जिसका नाम क्या है, जाइलम वेसल्स। क्या नाम है बेटा, जाइलम वेसल्स। तो रूट जो वाटर और मिनरल्स को ऑब्जर्व करती है और प्लांट के अदर पार्ट में पहुंचाती है, किसके थ्रू पहुंचाती है, वो जाइलम वेसल्स के थ्रू पहुंचाती है। किसके थ्रू पहुंचाती है बेटा, जाइलम वेसल्स के थ्रू पहुंचाती है। Now come to next part of photosynthesis, that is carbon dioxide. हम कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में पढ़ेंगे। तो the green plants, the green plants take carbon dioxide gas from the air by for carrying out photosynthesis. मतलब हमने बताया ये एयर कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से लेता है प्लांट, वो एयर में होती है कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये लेता कैसे है, मेन बात आती है ये लेता कैसे है। तो आपकी जो लीफ है, जो आपकी ये लीव्स होती हैं, ये लीव्स हमने एक बनाई, इसके अंदर छोटे छोटे पोर होते हैं जिसको हम क्या कहते हैं, स्टोमेटा। जिसको हम क्या कहते हैं, स्टोमेटा। इसको हम स्टोमेटा कहते हैं। तो ये जो पोर हैं, तो इस पोर के थ्रू गैसेस का एक्सचेंज होता है। तो tiny pores called stomata, singular हम स्टोमा बोलेंगे, are present on the under side of the leaves. याद रखना स्टोमेटा कहाँ प्रेजेंट होते हैं, अंडर साइड होते हैं, यानी लीव्स के नीचे होते हैं, लीफ नीचे वाली सरफेस पर। These pores are surrounded by guard cells. ये जो पोर हैं, ये पोर दिख रहे हैं, ये आपके स्टोमेटा हैं, ये गार्ड सेल से आपके क्या हैं, कवर है। ये गार्ड सेल से इसके, इससे हमारी कवर रहती हैं। The guard cell control the opening and closing the stomata. ये गार्ड सेल का वर्क क्या होता है, जब नीड होती है तभी इस पोर को ओपन करेंगे, अदरवाइज क्लोज कर देंगी। ये हमारा स्टोमेटा का, ये गार्ड सेल का वर्क रहता है। ओके बेटा, now come to next part. Next है इसका क्लोरोफिल। मैंने बताया था chlorophyll is a green pigment present in the cell organelle called chloroplast. अब मैं आपको पूरा यहाँ डिटेल बता दे रही हूँ ये सेल ऑर्गेनल क्या होता है। देखिए एक मिनट, मैं आपकी फटाफट प्लांट सेल बना रही हूँ बेटा, ठीक है। प्लांट सेल के अंदर आपकी यहाँ पर एक छोटी छोटी सी बॉडीज़ होती हैं, इन बॉडीज़ को हम क्या बोलेंगे, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। ये क्लोरोप्लास्ट सेल के अंदर होती है, इसलिए इसको सेल ऑर्गेनल बोलते हैं क्योंकि ये सेल का ऑर्गन है।
ये क्लोरोप्लास्ट आपका क्या होता है, इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होता है, एक पिगमेंट होता है, एक पिगमेंट होता है जो कि ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है। उस पिगमेंट का नाम क्या है, क्लोरो, क्लोरोफिल। यही बात यहाँ आपकी बुक में कही गई है कि एक सेल ऑर्गेनल होता है, उस सेल ऑर्गेनल को, उस सेल ऑर्गेनल यानी सेल ऑर्गेनल, सेल के अंदर कौन सा ऑर्गेनल है, क्लोरोप्लास्ट। इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर एक पिगमेंट है क्लोरोफिल, और ये क्लोरोफिल क्या करता है, सोलर एनर्जी को ट्रैप करता है, रोकता है। इज दैट क्लियर? तो मैंने बता दिया, ये आपका हो गया। उसके बाद देखिए, Photosynthesis also takes part in other green parts of the plants like green stem and green branches. Leaves के अलावा फोटोसिंथेसिस ग्रीन स्टेम में भी होती है और ब्रांचेस में भी होती है। For example in desert plants like cactus the leaves are modify into spine. याद रखना जो कैक्टस है इसमें जो लीव्स होती हैं वो स्पाइंस में मॉडिफाई हो जाती हैं। क्यों होती हैं? वाटर कम रिड्यूस हो, क्योंकि वहाँ वाटर की कमी है। Reduce water loss by transpiration. ठीक, ट्रांसपायरेशन क्या होता है? प्लांट से वाटर का निकलना ट्रांसपायरेशन कहलाता है। These plants have thick and fleshy green stems which carry out the process of photosynthesis to make their food. ये जो प्लांट होते हैं इनमें थिक और फ्लैशी ग्रीन स्टेम बन जाती है और इसी, यही, इसी से ही हमारी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। उसके बाद नेक्स्ट आपका है फोर पार्ट इसका <coughs> सॉरी सनलाइट। तो सनलाइट का क्या है हमारा, green plant synthesis food in the presence of sunlight, chlorophyll present in the green leaves trap the solar energy. यहाँ ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अंडरलाइन करिएगा। The solar energy is converted into chemical energy. Solar energy chemical energy में चेंज हो रही है by the process of the photosynthesis. तो याद रखना जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है उसमें कौन सी एनर्जी किस में कन्वर्ट हो रही है, तो उसमें सोलर एनर्जी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है बेटा। इज दैट क्लियर? तो ये आपकी फोटोसिंथेसिस कंप्लीट हो गई। ओके बेटा, नेक्स्ट वीडियो में मैं आकर इसका रिमेनिंग जो चैप्टर बचा है वो कंटिन्यू करूँगी। Thank you very much.